हेलो बच्चों, आप सभी को Talent Institute में स्वागत है। DU/SOL का important notes BA program BA honours third semester second year education discipline. यहाँ पे एजुकेशन डिसिप्लिन बोला जा रहा है, लेकिन ये है child research, research child and childhood का है। ओके, तो बहुत बच्चे कंफ्यूजन में हैं, तो इसलिए ये क्या है, research education research child and childhood का है। ओके बच्चों, एजुकेशन का है, आ सकता है ये, ठीक है ना। तो भारतीय बच्चों के जीवन में शिक्षा के भूमिका व प्रकाश डालें तथा चरणबद्ध तरीका से बताएं। ओके बच्चों, तो आप लोग जल्दी से क्या कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि कोई भी आपके दोस्त छूट ना पाए और उनका, उनका भी अच्छा से पेपर हो। तो आप लोग वीडियो को शेयर कर लीजिएगा अपने दोस्तों में और वीडियो को लाइक, लाइक दीजिए। ओके बच्चों, चलिए इसका आंसर देखते हैं हम लोग। तो बच्चों ये रहा आंसर। कह रहा है हर व्यक्ति के जीवन में शिक्षा का अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका होता है। शिक्षा ने हम हमेशा से ही एक व्यक्ति में बेहतर व्यक्तित्व का निर्माण किया है। शिक्षा का उद्देश्य केवल परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करना नहीं होता, बल्कि शिक्षा के माध्यम से नई चीज़ों का सीखने के साथ अपने ज्ञान में वृद्धि की जा सकती है। ओके बच्चे हमारे देश का भविष्य है, इसलिए हमें उन्हीं, उन्हें अच्छी नैतिकता और बेहतर तरीके से शिक्षा ग्रहण करने पर जोर देना चाहिए ताकि वे भविष्य में एक जिम्मेदार व्यक्ति बन, बन सके। शिक्षा से बच्चे में यह भी समझने की क्षमता उजागर होती है कि उनके लिए एक क्या सही और क्या गलत। जब एक बच्चा एक उत्कृष्ट शिक्षा और अच्छी नैतिकता के साथ आगे बढ़े, बढ़ेगा तभी देश का विकास होगा। माता-पिता बच्चों की शिक्षा का पहल, पहला चरण है। माता-पिता अपने बच्चों के प्रारंभिक बचपन के विकास को संवारने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। शिक्षा का पहला अनुभव बच्चा अपने घर से सीखता है। एक बच्चे के जीवन में उसका पहला विद्यालय, प्रथम पाठशाला परिवार होता है। माता-पिता बच्चे के भविष्य को एक आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यदि बच्चे अपने घर में अधिक समय बिता रहे हैं तो उनके माता-पिता को उन्हें एक स्वस्थ वातावरण देना चाहिए। एक अस्वस्थ वातावरण बच्चे के विकास में रुकावट डाल सकता है, इसलिए माता-पिता को अपने बच्चे को शिक्षा का अभ्यास कराने के लिए घर को एक बेहतर स्थान बनाना चाहिए। माता-पिता एक कुम्हार की तरह होते हैं, क्योंकि कुम्हार जैसा चाहे उसी प्रकार से बर्तन को ढाल लेता है। इसलिए माता-पिता को अपने बच्चों को बचपन से ही वृद्धों, वृद्धि का सम्मान, लोगों की मदद करना और दूसरों के साथ वस्तुओं का आदान प्रदान करना आदि जैसे अहम नैतिक मूल्यों से अवगत कराना चाहिए। एक माता-पिता को अपने बच्चे को नए और परिवर्तनात्मक पहलुओं का पालन करने के लिए प्रेरित करना चाहिए। अब प्ले स्कूलों की स्थापना।
बच्चे के समग्र व्यक्तित्व के आधार का निर्माण करने में प्ले स्कूलों ने काफ़ी योगदान दिया है। ये स्कूल बच्चों को वांछित विद्यालय में प्रवेश पाने के लिए तैयार करने में मदद करते हैं। प्ले स्कूल छोटे बच्चों में सामाजिक और शैक्षिक कौशल का विकास कर, करते हैं। यह स्कूल बच्चों को अधिक अनुशासित और समयनिष्ठ बनाते हैं। दो से तीन साल के बच्चों के बीच के बच बीच के बच्चों को प्ले स्कूल में भेजा जाता है। प्ले स्कूल बच्चों को औपचारिक स्कूल में जाने के विचार से परिचित कराने में मदद करते हैं। यह स्कूल बच्चों के दुनिया, बच्चों को दुनिया का सामना करने के लिए तैयार करते हैं। बच्चों को पढ़ाने की नवीन पद्धतियाँ। भारतीय बच्चों के शिक्षण में उपयोग की जाने वाली पद्धतियाँ नवीन होना चाहिए। कक्षा में बच्चों को ध्यान आकर्षित करने जैसे सबसे बड़ी चुनौती का अक्सर शिक्षक को सामना करना पड़ता है। आज की शिक्षा प्रणाली का मुख्य उद्देश्य बच्चों के दिमाग पर शिक्षा का लंबे समय तक प्रभाव डालना है। बच्चों को घर जाने के बाद कक्षा में क्या पढ़ाया गया था, यह याद रखने में सक्षम होना चाहिए। ओके? हर बच्चे का स्वभाव भिन्न होता है और वह अलग अलग शिक्षण तकनीकों का पालन करता है। एक बार जब आप उन्हें उनकी पसंदीदा सीखने की शैली का अभ्यास कराते हैं तो वह आपको आश्चर्यचकित करने में कभी असफल नहीं होते हैं। बच्चों को पढ़ाने और कक्षाओं को अधिक रोचक बनाने के लिए शिक्षकों द्वारा प्रयोग की जाने वाली कुछ नवीन पद्धतियाँ इस प्रकार है। दृश्य विजुअल शिक्षण। बच्चे देखकर बहुत कुछ सीखते हैं, इसलिए अपने शिक्षण पद्धतियों में चित्र चिन्ह, चार्ट, रेखा चित्र और रंगों का शामिल करके बच्चों की रुचि को जागृत किया जा सकता है। सुनना और सीखना। एक पाठ को कहानी के रूप में परिवर्तित करके बताना बच्चों को शिक्षा के प्रति रुचि को बढ़ाएगा। कक्षा में बच्चों के साथ गायन का उपयोग करके उनके मनोभाव में वृद्धि की जा सकती है। पहेलियाँ और खेल। पहेलियों और खेलों के मदद से बच्चों को अभ्यास करवाएँ और उनका कक्षा में अधिक मात्रा में उपयोग करें। इसके परिणाम स्वरूप वे सक्रिय रूप से ऐसे गतिविधियों में भाग लेंगे। कक्ष के बाहर कक्षाएँ कक्षाएँ लगाएँ। जब हम क्लास को उनकी कक्षा से बाहर ले जाते हैं तो वे बहुत उत्सुकतापूर्वक चीज़ों को सीखते और याद रख करते हैं। इसलिए शिक्षा की प्रासंगिकता के लिए क्षेत्रीय भ्रमण का आयोजन करें। रोल प्ले भूमिका निभाना, ठीक है ना? यह किसी भी आयु वर्ग के बच्चों को पढ़ाने का सबसे उपयुक्त तरीका है। इस विधि से वे कक्षा में पढ़ाए गए पाठ को तुरंत समझ सकते हैं। कुछ दिखा करके बताना। स्मार्ट लर्निंग, एक बड़े छात्र को शिक्षित करने के तुलना में एक छोटे बच्चे को शिक्षित करना एक बहुत कठिन कार्य होता है। यह बच्चों में चीज़ों को समझने और उनकी व्याख्या करने तथा उन्हें कहाँ चल गए, हम्म, स्मार्ट लर्निंग के पे थे, सॉरी। एक बड़े छात्र को शिक्षित करने की तुलना में एक छोटे बच्चे को शिक्षित करना एक बहुत कठिन कार्य होता है। यह बच्चों में चीज़ों को समझने और उनकी व्याख्या करने तथा उन्हें सही दिशा देने के लिए महत्वपूर्ण है। यदि बच्चे शिक्षा की उचित पद्धतियों का अनुसरण करने के में कामयाब नहीं होते हैं तो वे बहुत जल्द शिक्षा के प्रति अपनी रुचि को खो देते हैं। स्मार्ट लर्निंग मनोरंजन तथा शिक्षा को मिश्रण है। यह पद्धति न केवल कक्षाओं को सुव्यवस्थित करते हैं बल्कि यह अभ्यास कराने में बच्चों की रुचि का भी विकास करती है। इसमें ऑडियो और वीडियो उपकरण का संयोजन मिल शामिल है, जो बच्चों में अभ्यास की जिज्ञासा को बढ़ाने के लिए प्रभावी ढंग से उपयोग किए जाते हैं। खेल खिलौने, पॉडकास्ट, फिल्म और टेलीविज़न आदि जैसे उपकरणों का उपयोग शिक्षण सत्र सत्र में काफ़ी काम करता है। स्मार्ट लर्निंग आज के कई स्कूल द्वारा अपनाई जाने वाली एक प्रचलित पद्धति बन गई है। इस अभ्यास के उद्भव के बाद ब्लैक बोर्ड की अवधारणा अपना अस्तित्व खो रही है और जब बच्चों की बात आती है तो उनके लिए पर अवकाश शिक्षा की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण होता है। जब बच्चे इस पसंद इसे पसंद करने लगते हैं तो उनके लिए यह स्मार्ट लर्निंग की पद्धति काफ़ी मज़ेदार हो जाता है। बाल निरक्षरता शिक्षा के क्षेत्र में इतना विकास होने के बाद भी भारत में आज भी कुछ बच्चे ऐसे हैं जो प्राथमिक शिक्षा से भी वंचित हैं। साक्षरता की कमी बच्चों और साथ ही साथ देश के विकास के लिए भी खतरा बनी हुई है। बाल निरक्षरता के पीछे एक प्रमुख कारणों में वित्तीय संकट भी शामिल है, क्योंकि देश के ज़्यादातर जनसंख्या गरीबी स्तर के नीचे जीवन यापन कर रही है, इसलिए वे अपने बच्चों को अच्छे स्कूलों में भेजने तथा वहां आने वाले खर्च को वहन नहीं कर पाते हैं। ओके बच्चों, गांव और पिछड़े क्षेत्रों में सरकार द्वारा चलाए जाने वाले विद्यालयों में व्यापक निरक्षरता के परिणाम कम दिखाई पड़ते हैं और जब माता पिता के पास घर का खर्च चलाने के लिए कोई विकल्प नहीं बचता तो वह परिवार के आजीविका के लिए बच्चों को काम करने के लिए भेज देते हैं। बच्चों को शिक्षा के महत्व से परिचित करवाना बहुत महत्वपूर्ण है। शिक्षा की कमी से इस बात की संभावना रहती है कि वह बच्चे समाज के लिए खतरा बन सकते हैं। भारत सरकार ने भारतीय शिक्षा प्रणाली में सुधार के लिए कई योजनाएं की शुरुआत की। सरकार द्वारा गरीब परिवार के बच्चों को स्कूल में जाने के लिए सर्व शिक्षा अभियान और मिड डे मील जैसी योजनाएं चलाई जा रही है। सरकार भारत की साक्षरता दर बढ़ाने के लिए पिछड़े क्षेत्रों में भी स्कूलों की स्थापना कर रही है।
प्रत्येक बच्चे को स्कूल जाना चाहिए क्योंकि प्रत्येक के पास शिक्षा का समान अधिकार है। किसी भी देश का विकास और समृद्धि वहाँ के नागरिक को बचपन से प्राप्त शिक्षा की गुणवत्ता पर निर्भर करती है। प्रत्येक बच्चा अपने आप में खास, अर्थात हर बच्चे में कोई ना कोई खूबी मौजूद होती है। इसलिए हमें बच्चों की कार्य क्षमता की पहचान करनी चाहिए और उन्हें सही दिशा में मार्गदर्शन करवाना चाहिए। आखिरकार आज के बच्चे कल का भविष्य होंगे। तो यहीं पे समाप्त होता है बच्चों ये रिसर्च चाइल्ड एंड चाइल्डहुड, जो कि कल इसका पेपर है। तो बच्चों आप लोग पढ़िए और अच्छे से पेपर दीजिएगा। ओके, ऑल द बेस्ट सारे बच्चों को, जिनका जिनका कल पेपर है सबको ऑल द बेस्ट हमारे तरफ से, बहुत बहुत ओके शुभकामना मेरे तरफ से। आप लोग अच्छे से पेपर दीजिए और अच्छे से पास होइए। ओके, फिर मिलता है अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच बच्चों।